ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मिथुन नाशी वालू हो जाओ तैयार क्योंकि अब पूरे 72 सालों के बाद बना हैं ऐसा महासयोग अब आपको भगवान शुर्यदेव के अशिरवास से 17 अप्रेल से 26 अप्रेल यानि की इन 10 दिनों में बहुत बड़ी खुसकबरी मिलने वाली हैं यूँ कहें कि इन 10 दिनों में आप सोने के महल में राज करोगे जाओ दोस्तो भगवान शुर्यदेव के अशिरवास से इन 10 दिनों का समय आपके लिए अतियंत लाबकारी समय रहने वाला हैं जाओ दोस्तो भगवान शुर्यदेव के अशिरवास से इन 10 दिनों में आपको अनेको पिरकार की बड़ी बड़ी खुसकबरिया बड़े बड़े लाब धनलाब और बड़े-बड़े सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है जिससे आपका जीवन बदल जाएगा या दोस्तों भी बड़ी खुसकबरिया कौन-कौन सी है इसलिए आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में अन्त तक अवश्य बने रहें और अन चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबाएं चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए भगवान सुर्य देव के असिरवास से 17 अप्रेल से 26 अप्रेल यानिकी इन 10 दिनों का यह महत्पापो समय दोस्तों यह समय ग्रह गोचर पून रूप से आपके पक्ष में हैं आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत वैशशक्त बनेगी आलस छोड़कर पूरे मनो योग से अपने लक्षय को पूरा करने में आप शंगलन रहेंगे युवा वर्ग अपने केरियर के प्रिती पून एकागर चित रहेंगे और सफलता भी अवश्य ही प्राप्त करेंगे दोस्तों साथिसाथ आप लोग कैसे भी परिश्तिती में शामान्य रहते हैं आप अपने कर्म वे प्रुशार्थ के माध्यम से अपनी उपलब्दियों को हासिल कर लेंगे शंतान के विद्या अध्यन स संबंदित कोई महत्पपूर्ण कर रहें संपन होगा दोस्तों साथिसाथ उधार दिया हुआ पैसा प्राप्त करने के लिए अब उचित अवसर हैं इसलिए आप प्रियासरत रहें बच्चों से संबंदित कोई समस्या हल होने से बहुत अधिक आपको रहत महसूस होगी किस नज़िदीक रिष्टिदार से पुराने मतभेद दूर होकर संबंद पुने सोहार्द पूर्ण बनेंगे शाथ साथ पिछले कुछ समय से चल रही स्वास्त संबंदित परिसानियों में ऐ प्रतियासित सुधार आने से स्वैम को आप उड़ जावान महसूस करेंगे और को पूरा करने में आप शक्षम रहेंगे घर में किसी धार्मिक आयोजन संबंदित योजना भी बनेगी दोस्तों साथ साथ अगर कोई भवन निर्मान संबंदी कार्ले रुका हुआ हैं तो अब इस समय उसका पूरा होने के योग बन रहे हैं साथ साथ किसी प्रोपर्टी क को खरीदने संबंदी योजनाय भी बनेंगी आपका वैज्यानिक दृष्टि कोण तता उन्नत सोच आपके घर तता वैवशाय दोनों में समांजस बना कर रखेगी दोस्तों साथ साथ यह समय प्रोफेशनल पढ़ाई में अध्यनरत विध्यार्तियों को उचित सफलता प् पूर्ण रूप से एकागरचित काम करने में सफल रहेंगे भूमी या वाहन के लिए रण लेने की भी योजनाय बनेंगी परन्तु जल्द ही आप उसे चुकता करने में भी शक्षम भी रहेंगे दोस्तों साथ साथ यह समय दूसरों के मामलों में हस्त छेप आप ना करें जिसकी वज़े से एक कारण ही लोग आपके खिलाफ हो जाएंगे बिना पड़े किसी भी कागज या फिर दस्तावेज पर आप हस्ताक्षर ना करें साथ ही क्रोद वे गुस्से पर अंकुस रखना आपके लिए अतियावशक है साथी साथ इस्तितियों को मजबूत करने के लिए किसी अनुचित कार्य का साहरा आप ना लें अन्य था कोई परिशानी उत्पन हो सकती है कोई व्यक्ती आपसे चिकनी-चुपड़ी बाते करके आपकी कोई गुप्त बात निकल वा सकता है इसलिए आप शाबदान रहें दोस्तों साथी साथ किसी के साथ भी बात चीत करते समय बहुत अधिक ध्यान रखें कि आपकी किसी नकारात्मक बात से संबंद बहुत अधिक खराब हो सकते हैं महिलाएं विपरेत लिंगी विक्तियों के साथ बात चीत के दोरान सावधानी बढ़तें किसी प्रकार की बदनामी भी हो सकती है दोस्तों साथिसाथ यह समय नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से आप दूरी बना कर रखें क्योंकि उनके द्वारा समाज में आपके खिलाफ कुछ गलत फैमिया उत्पन करने की योजनाएं बन सकती हैं कभी कभी गुस्से में आप आकरमक रुख अपना लेते हैं जिससे आप अपने लिए ही परेशानिया खड़ी करते हैं अपने इस वेवार पर थोड़ा आप कंट्रोल करें दोस्तों साथ साथ यह समय कभी कभी किसी नकारत्मक परस्तित्यों के उत्पन होने से विचलित और निरास भी आप हो सकते हैं फिजूल खर्ची पर भी नियंतन रखना आपके लिए अतिआवशक है रुपे पैसे के लेन देन के मामलों में किसी पर भी भरोसा आप ना करें किसी रिष्टेदार से सम्बंदित एप्रिय समाचार प्राप्त होने से मन काफी उदास रहेगा दोस्तो साथ साथ यह समय किसी लापरवाई की वज़े से पैसा बरबाद हो सकता है इसलिए आप सावधान रहें बहतर होगा कि कोई भी निर्णे लेने से पहले अनुबवी व्यक्ति की सला आप अवस्यले आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात अगर आपकी लव लाइफ की करें तो यह समय पती पतिनी के बीच चल रही गलत फैमिया दूर होंगी साथ ही किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति से भी मुलाकात हो सकती है परिवारिक परिस्तितियां पूर्णतें पक्ष में रहेंगी घर के बड़े बुजुर्गों का अशिरवाद वे सहयोग घर के वातावरण को शुकद में बना कर रखेगा दोस्तों साथी साथ यह समय विपरीत परिस्तितियों में जीवन साथी का पूर्ण शहयोग आपको प्राप्त होगा प्रेम संबंद भी मर्या दित रहेंगे दोस्तों साथी साथ यह समय परिवार में शुक्सांति का वातावरण बना रहेगा मित्रों के साथ परिवारिक get together प्रसंदता वे नई उर्जा आपको प्राप्त करेगी जिससे परिवार में खुस नुमावाता वरण रहेगा और आपके प्रेम संबंद भी बहुत अधिक मजबूत होंगे दोस्तो बात अगर आपके करियर और वेवसाई की करें तो यह समय वेपार में कुछ परेशानिया महसूस होंगी नए तथा अजनभी लोगों पर आप विश्वास ना करें तथा अपने निर्णे को ही प्रात्मिक तादें कोई नजदी की यत्रा संपन भी हो सकती है जो आपक के लिए बहुती लाबदाएक साबित होगी नोकरी पेशा व्यक्ति अपने ऑफिस में अपना उचित वैवार बना कर रखें दोस्तों साती साथ वैपार को पुनहें उठाने के लिए आप भरसक प्रियास और परिश्रम करेंगे आंसिक रूप से आपको सफलता भी प्राप किसी प्रिकार के तनाव वे टकराव होने की इस्तिती बन रही है परन्तु अगर आप धहरे और सैयम से काम लेंगे तो परिस्तितियां उन्हें सामान ने हो जाएंगी किसी अनुबवी व्यक्तिक की सला आपको मुश्किल परिस्तितियों से निकानने में आपकी मदद करेग दोस्तो साथी साथ वेपार में भहुत अधिक आपको मेहनत और परिश्रम करने की आवश्क्ता है यह समय आपको कुछ शकारात्मक प्रिणाम भी प्राप्त होंगे तथा विस्तार संबंदी कुछ नई योजनाई भी बनेंगी परन्तु अपने काम के क्वालिटी पर और अ आपके लिए अति आवश्क है आपकी वेपारिक सूचनाई भी लीक हो सकती है परन्तु आपका पूर्ण रूप से समर्पित भाब कारोबार और नोकरी में आपको कुछ अच्छे परिणाम हासिल करवाएगा किसी को पैसा देने से पहले धनकी वापसी भी सुनिचित करना आपके लिए अति आवश्क है अन्यता आपका पैसा भी फस सकता है सावधान रहें दोस्तों बात अगर आपके स्वास्त की करें तो यह समय वाहन बहुती आप सावधानी पूरवक चलाएं किसी प्रकार की चोट या फिर दुरगटना के योग बन रहे हैं हलकी फुलकी मौ मौसमी बीमारी जैसे खांसी जुखाम आपको रह सकता है इसमें किसी भी प्रकार की आप लापरभाई ना वरतें तनाव अवसाद वे मौसमी बीमारियों से थोड़ा आप बच कर रहें अपनी दिंचरिया और खानपान को विवस्तित रखें दोस्तों साथ साथ कुछ समय स से चल रही स्वास्थ संबंदित परिसानियों से यह समय आपको रहत मिलेगी रोग निर्वत्ती के लिए प्रकर्तिक तरीकों को अधिक अपनाए इसके लिए आप कुछ समय मेडिटेशन में व्यतीत करें ऐसा करना आपके स्वास्थ के लिए बहुती अच्छा रहेगा